तर आज आपन पहना रहो, Trigonometric Ratio for Different Angles तर आज आपन सर्वात दि पहना रहो, Theorem of 30, 60, 90 degree triangle तर आज आपन पहाई चाहे, सर्वात दि आपन पहू, Theorem of 30, 60, 90 degree triangle तर तर आज आपन सर्वात दि statement पहून क्यो statement आहे, we know that if the measure of angle of triangle are 30 degree, 60 degree, 90 degree then side opposite to 30 degree angle is half of hypotenuse and side opposite to 60 degree angle is under root 3 by 2 of hypotenuse इधे माठ लेला हे, या theorem मधे, जर आपन 30, 60 degree चा triangle आपन कंसिडर केला तर जी side 30 degree चा, 30 degree angle चा opposite side ने असते, ती hypotenuse चाहाफ असते आनि जी side 60 degree angle चा opposite side ने असते, याचा measurement असते under root 3 by 2 of hypotenuse माझे, side opposite to 30 degree is half of the hypotenuse आनि side opposite to 60 degree angle is under root 3 by 2 of hypotenuse या स्टेटमेंट दिलेला अपनला थेरम चा, तर आपन इते है आपन सरवाद आधी कंसिडर करूंगे, एक राइट आंगल ट्रेंगल जो की जाचे measurement आहे 30 degree, 60 degree and 90 degree आपन ट्रेंगल कंसिडर के लेला है, ट्रेंगल A, B, C एंगल B दिलेला है 90 degree आनि एंगल A आनि C चा measurement दिलेला है, एंगल A चा measurement केतला आपन 60 degree आनि एंगल C चा measurement केतला 30 degree एंगल B हाँ दिलेला है 90 degree मंजे आपन महनोशक्तो, एंगल B चा अपोजिट साइड ला आपन मन्तो हाइपोटेनियस येट फिगर मदे साइड इसी हे ओनार हाइपोटेनियस ट्रेंगल A, B, C आपन लिएंगे दिलेला है, ट्रेंगल A, B, C चा राइट अंगल ट्रेंगल, आंगल C is equal to 30 degree, आंगल A is equal to 60 degree, आंगल B is equal to 90 degree दिलेला थेरम चा स्टेटमेंट वरून आपन सरवात अदिको लिएंगे, आपनलेला स्टेटमेंट मादे मतलेला है, साइड अपोजिट ट्रेंगरी आंगल is half of the हाइपोटेनियस 30 degree चा, आंगल 30 degree चा, अपोजिट साइड जी आहे, आंगल 30 degree आहे, अपला C, तची अपोजिट साइड आए, A, B, तरती A, B साइड होनार half of the हाइपोटेनियस हाइपोटेनियस आहे, आपनले देलेला फिगर मादे A, C माझा आपन लिए शक्तो, A, B is equal to half of A, C आपन केतलेला हे, side opposite to 30 degree angle is half of the हाइपोटेनियस, side opposite to 30 degree आहे, A, B is equal to लिए शक्तो, आपन half of the हाइपोटेनियस, is equal to half of हाइपोटेनियस आहे, अपनले अपोजिट साइड आपनले देलेला हे, side opposite to 60 degree angle is under root 3 by 2 of हाइपोटेनियस, side opposite to 60 degree angle आहे, 60 degree साइड आहे, अपनल A, ची अपोजिट साइड आहे, B, C माझा आपन लिए शक्तो, B, C is equal to under root 3 by 2 of हाइपोटेनियस, हाइपोटेनियस आहे अपनल A, B, C चा साइड AC आपन तयानो सार लिए शक्तो, B, C is equal to under root 3 by 2 AC देलेला धेरम चा स्टेट्मेंट वरोन, जे आपलाला धेरम चा स्टेट्मेंट देलेला है, धेरम आप 30 degree, 60 degree, 90 degree चा तया वरोन आपन दोन इक्वेशन फाइड केलेला है, A, B is equal to half of AC औड B, C is equal to under root 3 upon 2 AC आपलेला trigonometric ratio find करें चे तैसेटी आपन consider करूंगे वाल्यू ABC आपन value A ही एक value आपन consider करू side ABC चीजर length आपन consider के लिए A आपन पहला find के लिला है AB is equal to half of AC आनि तया equation मदेजर आपन ठेवला value AB is equal to A0 value ठेवली आपन तरका होनार E is equal to half of AC आपन निते लिए उन्गियो side opposite to 30 degree angle is half of hypotenuse वरुना आपन गेतलो ते AB is equal to half of AC आनि इते जर आपन consider के लिए AB is equal to A तर होना A is equal to 1 upon 2 AC इते 1 upon 2 AC आपन टू मदला तू जर आपन दूसरे साइड ने shift के ला right hand side चार left hand side ला जर shift के ला left right hand side ला टू हाड denominator मदला आए आनि जर तेला आपन shift के ला तो multiplication मर जानार मग ते आपन लिए उसकतो 2A is equal to AC मझे AC आए ट्राइंगल ABC मदला हाइपोटेनियस तेला आपन लिए उसकतो तेयाच मेजर्मेंट आपला कड़े आला AC is equal to 2A next आपन consider के लेला होता side opposite to 60 degree angle is under root 3 upon 2 of hypotenuse तेया उरुना आपन statement के लेला होता side opposite to 60 degree ही गेतली होती है आपन BC side angle A ची opposite side होती है आपला कड़े BC is equal to आपन लिए लेला है under root 3 upon 2AC आणि आताच आपन find के लेला है भेलिव AC is equal to आपला कड़े आलेला ही 2A तर तेया मदे आपन AC चाठीका ने 2A ही भेलेट हो BC is equal to आपला कड़े नार under root 3 by 2 into 2A denominator चा 2 under root 3 upon 2 मदला 2 2A मदला चार 2 cancel जाला तर आपन लिए उसकतो BC is equal to under root 3A जर आपन hypotenuse consider के ला 10 cm AC is equal to 10 cm तर आपन काई find के लेला है आदी AC is equal to 2A जर AC is equal to 10 cm आपन consider के ला तर A ची value नार 5 cm A ची value मन्जे side AB ची length नार 5 cm आपन consider करूंगे हो आपला कड़े आलेला value AB is equal to A, AC is equal to 2A and BC is equal to under root 3A ये आपला कड़े value आलेला है तर आपन सर्वाता दी find करूंगे trigonometric ratio of 30 degree angle इते 30 degree angle है angle C, angle C चे आपन trigonometric ratio of find करूंगे trigonometric ratio मदे आपन sin cos tan ratio आपन find करूंगे trigonometric ratio of 30 degree angle सर्वाता दी आपन गेउ sin 30 degree आपलाला sin cos and tan चे ratio कशे find करा चे माहितिया है sin ratio आपन लेया तसतो opposite side upon hypotenuse cos ratio अपन लिया तस्तो adjacent side upon hypotenuse अनि 10th ratio अपन लिया तस्तो opposite side upon adjacent side तर सरवाता दिया अपन गेऊ sine ratio, sine 30 degree sine 30 degree का आया नार opposite side of angle 30 degree upon hypotenuse triangle ABC मदे hypotenuse आहे AC आनि side opposite to angle 30 degree ही आहे AB मगा अपन लियो शक्तो sin 30 degree is equal to AB upon AC AB चे लेंथा अपला कड़े A आनि AC चे लेंथा है 2A मनुना sin 30 degree is equal to A upon 2A numerator मदला A आनि denominator मदला A जर आपन कैंसल केला तर आपला कड़े शिल्लक रहाते 1 upon 2 मनजे आपला ratio होना sin 30 degree is equal to 1 upon 2 trigonometric ratio of 30 degree angle मदला आपन पहला ratio find के लेला है sin 30 degree sin 30 degree आलेला है 1 upon 2 यह value आपलाला लक्षाठे वैचा trigonometry मदे खूप important value आहे है sin 30 degree cos 30 degree tan 30 degree आपन पहला ratio find के लेला है next ratio आपन कंसिडर करू cos 30 degree cos चा ratio आपन लिया तस्तो adjacent side upon hypotenious adjacent cos 30 degree साथ आपन लिनार adjacent side of angle 30 degree upon hypotenious adjacent side of angle 30 degree triangle ABC मदे आपनला दीसाता है BC आपनी hypotenious आपनी AC आपनी BC ची लेंथ आपना कड़े under root 3 upon A sorry under root 3 A आपनी hypotenious आपनी AC ची लेंथ आपना कड़े 2 A cos 30 degree आपना under root 3 A upon 2 A that is equal to numerator मदला A आपनी denominator मदला A जर आपन कैंसल केला ततो आपन लें उशक्तो under root 3 upon 2 मंजे cos 30 degree जा रेशियो आपना कड़े under root 3 2 trigonometric ratio of 30 degree angle मदला second ratio आपन फाइंड के लेला है cos 30 degree is equal to under root 3 upon 2 पहला ratio जला sin 30 degree is equal to 1 upon 2 second ratio जला cos 30 degree is equal to under root 3 upon 2 third ratio है 10 30 degree 10 30 degree आपन लें उशक्तो opposite side upon adjacent side 10 ratio आपन लें तस तो opposite side upon adjacent side 10 30 degree आपन लें उशक्तो opposite side of angle 30 degree upon adjacent side of angle 30 degree opposite side of angle 30 degree है A B आनि adjacent side of angle 30 degree है BC AB ची length आपला कड़े A आनि BC ची length आपला कड़े A अनि बीसी ची length आपला कड़े A numerator मदला A आनि denominator मदला A जर आपन cancel के ला तर आपला कड़े एते 1 upon under root 3 मंझे 1030 degree चा ratio आपला कड़े होनार 1 upon under root 3 अशा प्रकारे आपन trigonometric ratio of 30 degree angle find के लेला है sin 30 degree is equal to 1 upon 2 cos 30 degree is equal to under root 3 upon 2 tan 30 degree is equal to 1 upon under root 3 या तीन value आपन find के लेला है next आपन find करो trigonometric ratio of the 60 degree angle या value आपला आपला trigonometric example चाब खूब महत्वाचा value आपन next आपन find करना आप trigonometric ratio of 60 degree angles आपन trigonometric ratio के लेला है ABC B आपन 90 degree चाए अंगल आपन side चाए लेंथ लेंथ लेंगे लेला ABC is equal to A AC is equal to 2A BC is equal to under root 3A sin 60 degree आपन लेवशकतो opposite side of angle 60 degree upon hypotenuse opposite side of angle 60 degree आपन BC आपन लेवशकतो BC ची लेंथ आपलाए पड़ेया under root 3A आपन लेवशकतो आपन लेशकतो आपन लेवशकतो under root 3 upon 2 trigonometric ratio of 60 degree angle मदला sin 60 degree ची value आपलाए कड़े आले लिया है under root 3 upon 2 second ratio आपन कसिर्र करू cos 60 degree cos 60 degree चाए अंगल 60 degree upon hypotenuse इते अंगल 60 degree ची adjacent side आहे side AB आनी hypotenuse आहे AC AB ची लेंथ आपलाए कड़े आहे A आनी AC ची मज़े hypotenuse ची लेंथ आहे 2A ते आपन लेवशकतो cos 60 degree चा ratio A upon 2A numerator मदला A आनी denominator मदला इजरा पंद कैंसल केला तर आपला कड़े value ची लग रहाते 1 upon 2 मज़े trigonometric ratio of 60 degree चाए अंगल चा second ratio आपलाला भैटला है cos 60 degree is equal to value आले आपला कड़े 1 upon 2 third ratio आपन कंसिडर करू 1060 degree 1060 degree चा ratio आपन लेशकतो 10 चा ratio आपलाला माहिता है opposite side upon adjacent side पन आपलाला हिते find करेचा है 1060 degree tangent ratio of 60 degree चाए अपन लेशकतो opposite side of angle 60 degree upon adjacent side of angle 60 degree opposite side of angle 60 degree है side BC and adjacent side of angle 60 degree है AB BC ची लेंता है अपला कड़े under root 3A आपन अब ची लेंता है A numerator आण आण डिनोमेनेटर मतला A आपन चैंसल केला तर अपला कड़े value शिल लाग रहा थे under root 3 अशा प्रकार आपन तीनी value find केलेला है trigonometric ratio of 60 degree अंगल साथी sin 60 degree cos 60 degree आणी tan 60 degree sin 60 degree ची value अपला कड़े under root 3 upon 2 cos 60 degree ची value आलीलिया 1 upon 2 tan 60 degree ची value अले under root 3 आपन या सरव वैल्यू एक अत्र लिवन गेतलेला है tan 30 चै trigonometric ratio of 30 degree आणी trigonometric ratio of 60 degree आपन पाहूं सागूं हे सरव वैल्यू अबजर करूना आपन सागू शक्तो sin 30 degree ची value आणी cos 60 degree ची value same आपलाला दिसाता है that is 1 upon 2 आणी cos 30 degree ची value आणी sin 60 degree ची value आपलाला same दिसाता है that is under root 3 upon 2 तर आपन बगुया त्या मदे काई relation आए sin 30 degree आणी cos 60 degree मदे आणी cos 30 degree आणी sin 60 degree मदे काई relation आपलाला दिसाता 30 degree is equal to 1 upon 2 आणी cos 60 degree is equal to 1 upon 2 मनुन आपन लिव शक्तो sin 30 degree is equal to cos 60 degree 30 degree is equal to 1 under root 3 upon 2 आणी sin 60 degree is equal to under root 3 upon 2 आए right-hand side दोने सेम आए मनुन आपन काई मनुशक्तो cos 30 degree is equal to sin 60 degree अच्या प्रकरे आपन value पाहलेला है trigonometric ratio of 30 degree आणी trigonometric ratio of 60 degree आपन याँ आदी चा वीडियो मदे पाहलेला होता in right angle triangle a, b, c angle b is 90 degree therefore angle b and angle c are complementary angles मन्चे angle a plus angle c is equal to 60 angle a plus angle c is equal to 90 degree तर आपन याँ आपन पाहलेला है यादी चा वीडियो मदे आपन पाहलेला होते फॉर्मूली sin theta is equal to cos 90 minus theta and cos theta is equal to sin 90 minus theta sin ला आपन cos चा फॉर्म मदे लिलेलो तानी cos ला sin चा फॉर्म मदे लिलेलो इथे आपन मठ लेला है sin 30 degree ची value आणी cos 60 degree ची value आपला कला सेम दिशाता है तर आपन ते बगू sin theta is equal to cos 90 minus theta आपलेला इथे दिलेला है जर आपन इथे theta ची value चा फॉर्म कंसिडर के लिए 30 degree मझे इथे का होनार sin 30 degree is equal to cos 90 minus theta चा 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 लिए आपन गितलेला है 30 degree मझे sin 30 degree is equal to cos 90 minus 30 90 minus 30 degree आपन के लिए लाही थे तर इथे आपन लिए उशकतो sin 30 degree is equal to cos 60 degree आपन तेसे relation माट लेला होता sin 30 degree is equal to cos 60 degree sin 30 degree ची value है आपला कड़े 1 upon 2 और cos 60 degree ची value है 1 upon 2 मझे आपन लिए उशकतो sin 30 degree is equal to cos 60 degree आपन सेकंड फॉर्मूला आपन या दिचे वीडियो मादे पालेला होता cos 30 degree cos theta is equal to sin 90 minus theta cos theta ची ठीकानी जर आपन इथे 30 degree मझे का होना रिथे cos theta is equal to sin 90 minus theta इथे जर आपन theta ची ठीकानी 30 इथे ला तर आपन लिए उशकतो इथे cos 30 minus sin 90 minus 30 that is 90 minus 30 is equal to 60 therefore cos 30 is equal to sin 90 minus 30 that is we get the value cos 30 is equal to sin 60 degree आपन मझे लेला है cos 30 is equal to sin 60 degree आलेला है cos 30 ची वैल्यू उती अपला गड़े under root 3 upon 2 आणी sin 60 degree ची पन वैल्यू उती अपला गड़े under root 3 upon 2 जा अवरोन आपन महनुशकतो cos 30 is equal to sin 90 minus 30 that is equal to cos 30 is equal to sin 60 degree that is both values are under root 3 upon 2 is equal to under root 3 upon 2 अश्या प्रकारे आपन trigonometric ratio of 30 degree angles आणी trigonometric ratio of 60 degree angles आपन फाइंड के लेला है आणी त्या वरोन आपन सांगू शकतो कि sin 30 degree छी value equal as cos 60 degree ला मनुण आपन महनुशकतो sin 30 degree is equal to cos 60 degree and cos 30 degree is equal to sin 60 degree आपला वैल्या भैल्या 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 है sin 30 degree is equal to 1 upon 2 cos 60 degree is equal to 1 upon 2 and second आपला भैल्या भैल्या है cos 30 degree is equal to under root 3 upon 2 that is sin 60 degree is equal to under root 3 upon 2